हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल एनी इस्टै गैस आज के मेरी वीडियो में आपको डेटेल से बताऊंगे कि पीसी ओडी क्या होती है और इसके क्या कारण है इसके होने के क्या रीजन होते हैं और इनसे किस तरीके से सोलाउड किया जा सकता है इसी के बारे में हम अमारे वीडियो में आज टेल से बात करेंगे तो आईए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लैड्स को ही स्टाटेड!! प्रिकोर्ड, यानि पॉलसिस्टिक डिसॉडर औवरी शिस्टम यह प्राप्लेम्स महीलों में ज्यादा होती है आपने इंडिया में देखा होगा कि हर 10 मैंसे 5 वुमेंस को ये प्रावलाब को महिलों की बॉड़ी में एंड्रोजन जो मेल हॉर्मोन्स होते हैं उसका जो प्रभाव होता है वो बढ़ने लग जाता है जिससे क्या होता है जो हमारी ओवरी होती है अंडा से वो सिस्ट होने लग जाती है तो इसी वज़े से उनके फेस पे बॉड़ी पे और कई इस तरीके के सिम्टम्स होते हैं जिससे हम इसका अंदाजा लगा सकते हैं फेस पे बहुत जादा मुहा से होना कई पर आपने वुमेंस को देखा होगा उनकी स्कीन बहुत जादा ओईली रहती है और जिसकी वज़े से भी फेस पे बहुत जादा दाने हो जाते हैं पिमपर्स हो जाते हैं तो यह इनके कुछ ऐसे कारण है जिसकी वज़े से हम इनका पता लगा सकते हैं कि यह किस वज़े से हो रहे हैं सेकिंड है जो हमारे हेर के बाल होते हैं उनका बहुत ज़्यादा जड़ना और बाल इतने ज़्यादा पतले हो जाते हैं सम्मी से पहले बालों का सफेद हो जाना साथ ही साथ गाईज आपने देखा होगा सबसे बड़ा रीजन है पीरेट्स एनियमित होना कई लोग के से उनको नीद नहीं आती है एंड गाइज PCOD की प्रॉब्लम हर वुमेंस में अलग-अलग होती है ऐसा नहीं कि सभी वुमेंस में सारे ही चीज़े आपको देखने को मिलेगी तब ही आप देखेंगे कि इनको प्रॉकॉड प्रॉब्लम सब्सक्राइब किसी के फेस पेदाने ह समझना चाहिए अभी तो यह हमें नॉर्मल्स लगेगे कि हमारे पीरेट्स नहीं आ रहे या फेस ओईली है तो हम इग्नॉर कर देंगे बड़ जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाएगी उस तेंग बात में जब मैरिज होगी मैरिज के बाद अगर आपको पीरेट्स नहीं अगर आपको भी इस तरीकी की कोई प्रॉब्लम है तो आप अभी से उसका सोल आउड कीजिए और इसका समाधान तो ऐसी कोई टैबलेट्स हो गिरा इतना कुछ नहीं है कि आप डॉक्टर को जाओगे वो आपको कोई दवाई दे देंगे इसके लिए जहां तक हो सके अब यूर्वेतिक सिरप का ही इस्तेमाल कीजिए और आप ज्यादा से ज्यादा हरी सब्जी खाईए फाइबर यूक्त भोजन कीजिए अपनी सब्जियों में दू धाई केल्सियम प्रोटीन इन चीजों का सेवन जादा कीजिए जिससे आपकी स्कीन में हेल्थी रहेगी और आ जाके जाकर ये बहुत बड़ी समस्य हो सकती है इसके लिए आप अभी से ही इसका इलाज स्टाट कर दीजिए जिससे जाकर आवगे जाकर आपके बाजपन किया किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम्स नहीं हो मैं एक बर आपको वापस बता देती हूं कि प्रोकोड एक ऐसी जिसमें जो वुमेंस की बॉड़ी में जो मैन हॉर्मोन्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं जिस वचे से इस तरह की की प्रॉब्लम्स स्टाट हो जाती है वुमेंस की बॉड़ी को ठीक से वर करने के लिए मेल और फीमेल इन दोनों हॉर्मोन्स की बराबर आउ सकता होती है भी ठीक नहीं होगा उब इसका इलाज स्टार्ट कर दीजिए अगर आपके पीरेट्स इन्रेगूलर हैं पीरेट्स को लेकर कुई प्रॉबलम में पीरेट्स के दोराण आपके पीट में बहुत तकलीफ होती है बहुत जादा ब्लुडिंग होती है तो आप इसके लिए अभी अगर आप में इस तरह की कोई समस्या है तो प्लीज इसका इलाज कराईए जिससे आगे जाकर आपको किसी भी प्रॉब्रम्स का सामना नहीं करना पड़े